जो चेरा आज बिलो कर रहा है ये चेरा आज से 17 साल पहले डल हो गया जो आदमी योग करते हैं जिन में पूरी आक्सिजन है पूरी इम्मुनिटी है उनका करोना भी कुछ नहीं बिगाड सकता जिटनी भी अपनी सेनाई हैं आमरसर में चाहे वो आर्मी हैं चाहे एर-फोर्स है चाहे बीस अश्फ है इन में भी मैंने बहुत कैम्प लगाई है नमस्कार शाषिका दोस्तो बहुत सवागत आपके चैनल दे नियू स्वेव चैनल पे और दोस्तो बहुत थैंक्स है आपका कि आपने हमारे सारे ही इंटू बहुत एप्टिशेट करें इंको लाइस करा सबस्क्राइब करा और दूसरों के साथ शेयर भी किये आज आपकी अगर हम बोले कि अमरिसर पंजाब जा दुनिया कैसा कोई शिवर थी है जहां पे योगा की क्लासिस नहीं की होगी तो यह जूटनी होगा जीहां मेरी मुलाद है मैं मतु बादाजी से जोकी पिछले 16 साल से योगा शिवर लगारी है और आज हम इसे बात करेंगे और जाने और बाचित करेंगे कि कैसे जो योगा है आज परोन नव काल भी यहां करता है तो सबसे परिले में सभड़ करता हूं मैं मधु बादा जीहीं का कि आपने हमे आज अज ताइन है मैं हमें बहु स्वागत आपकर जीहां तो आपने मुझे यहां गुलाया और मुझे इस आप को बनाया, बताया कि मैं लोगों तक अपना संदेश पहुचास। और दश्को आपको बतादू कि मन्दूबाला जो मैं है वो पिछे 16 साल से जैसे मैं आपको बताया कि योगा कर ली है और हजारों ही ऐसे लोग है जिनकी लाइफ जोने चेंज कर दिये योगा के ज़िए और मैं आज हमें बहुत भी एक अच्छा फिल हो रहा है कि हम आपके साथ बैड के रिंटुव कर रहे हैं 2004 में हमकाजी एक बार में बीमार हुए और बीमार होने के कारण मेरे बोड़ी में बहुत बलड की कमी भी आपी और मेरा चेहरा भी खराब हो जब मैं आगे चलती थी तो मैं पीछे चली जाती और बात करती थी तो मेरे खोट सूप दे जो चेहरा आज बलो कर ला है ये चेह को फिट दिया जाए उसी अपनी बुर्णी के परिणाम को लेगे मैं योगा फिद्या पिजाओना जी और जैसे कि आपने देखा कि माम के चाहरे पर जो एक अलग सा ही ग्लो है जासा कि नॉमल लोगों के चाहरे पर देखने को नहीं मिलता है और जब मैंने भी इन से पैली ब कि वज़ाउ है और माम आप वाके में बहुत ग्लो जे बरे हुए हो और आप लोगों को प्रेणा बी दीत वहां आपको прим देख है तो आपने कहां से रोगा दोसी का है पर क 선생ण कहां पर आपने शिवर की अवीya होगा कि मैं थे को वैसे का मैंने एप मेर योगा में किया है ल उनका मैंने पहले करते हैं पहले बैज की में पहली सुड़ी. वहां से मैं योग सीत्धे आयी और मैंने योग की पढ़ाई भी किया देखतीं हैं और फिर मैंने प्रैक्टिकल батियी योग करना सुरू किया. तो योगा के जब परिणाम आने सरू होगे. जैसे जैसे परिणाम आते हैं तो लोग भी फेमस हो जाते हैं और आप जो आठ करते हैं चाहे वो कोई भी है वो भी सामने आते हैं और बहुत अच्री मैम ने बात करें कि अगर आप जो भी काम दिल से आपको काम करते हो यह के जो रिजल्ट होते हैं, बिल्खुर सामरे आते हैं, लोग आपको अपिशिप भी करते हैं मैम बहुत गढ़िया काम कारें चाहिटी में और मीजन सबसे जो इंबॉटन बात है वह यह है कि मैम एक हाउसफोई है इसके बावजूद भी ये लोगों को टाइम भी देती हैं, अपने घर पे क्रासिस भी लगाती हैं, जो की बहुत बड़ी मिसाल है, खासकर एक ऐसी लेडी के लिए, जो सारी चीजे एक साथ कर दियो, और मैं हम बहुत अप्रिशेट भी करते हैं आपकी इस सारी पोचिशे को नग हमारे वीवर्स को बताइए कि कहां कहां पे आपने योगा कि यूवर लगाई हो अगर हम अमिसर की बात करें, ज़ अगर हम अमिसर की बाहर की बात करें अम्रसर में मैंने परजाब पुरिस में लगाई हैं, यूनिवर्स्टी में लगाई हैं, डीवी में लगाई हैं, एस्टी बेंक में लगाई हैं और जितनी भी अपनी सेनाई हैं अम्रसर में, चाहे वो आर्मी है, चाहे एरफोर्स है, चाहे बीसर है इन में भी मैंने बहुत कैम्प लगाए हैं, बहार मैंने प्रह्मकुमारी में चर्खिदादरी में भी लगाए हैं, डीवी में भी लगाए हैं, और देरादूम में भी लगाए हैं, मैं जहां भी जाती हूँ, वही योगा का कैम्प कराती हूँ, कैलाश मानव जी के साथ नार तो चलते हो जाएं कि ऐसी इंसान के लिए कि उसके पाद बाद जो पहचाने और ऐसा होना भी चाहिए और मैं, जैसे कि हम जानते हैं कि जो योग जो है वो पिष्वे हजावाँ सालों से ही चलता आ रहा है ती चाहिए, और अज काफी सारे लोग हैं जो को आपना के अमनी डॉट उटने के जा रहे हैं और अच्छी दूदगी को हमतीर कर तो एको आज भी कुछ ऐसे लोग है जो उपनानी रहे है तो आप हमें यह बताए कि योग मेरे ऐसा क्या है, कि जिससे हम अगर हम अलोपैथि की बात करें, अगर हम बीयर्पस की बात करें, अगर हम दूसी अगर बात करें, उससे ज़्यादा रिजर्फ जो योग से हमें मिलती है योग तो मुझे लगता है जब से पृत्वी बनी है तब से योग हो देखो क्रिशन भगवान आई, इतनी गोपियों के साथ वो करते थे, डान्स, तो वो योग से ही करते थे न, नहीं तो हम तो 108 क्रिशन नहीं न बन सकते माता पारवती ने गनेश जी पारवती जी को पैदा किया, तो कभी सुना हमने कि उनको प्रेगनेंसी हुलिया अव्तार हो गया, वो किस से हुआ? योग से हुआ, योग कोई आज की चीज नहीं है, योग करने के लिए हमें सिरफ एक नियम बनाना परता है और जो आदमी नियम से चलता है, उसे ना कोई योग होता है, और वो दुनिया में वी फेमस होता है आप अपने ही घर में एक नियम बना लें, अगर आप नो बजे खाना खाते हैं, तो आप रोज नो बजे खाना खा रहे हैं ना, यही बात में कहा रही हूं, अगर आपने सुबह छे वजे योग करना है, तो आप रोज योग करें, और योग करने से आपको छोटी-छोटी सार चुकारा मिल जाता है, आपको सरजरी तक भोँजना एलै नहीं पड़ता है, आपका कभी हार्टेग हो यह नहीं सकता, आपका कभी ब्रेन हैम्रेस हो यह सकता, जो आदमी योग करते हैं, जिन में पूरी ऑपसिजन है, पूरी इम्मूनिति हैं, उनका करोणा भी कुछ नहीं और जैसे मैं आपने अभी बताया कि जो प्रॉपर तरह से योगा करते हैं और कोनों उसका पुछ्ण पीगार सकता हुए उसका कुछ्षन बीजा बीजाशी सुपर इपने पूरे उस पूरे रहता है देखो, सबसे पहले अगर हम ध्रामरी प्रानायम करते हैं, हम पूरी लंबी गहरी सांस भर रही हैं, पूरी लंबी गहरी सांस छोड़ रहे हैं, देखो, ऐसे जितनी देऊ। जितनी देऊ हम सांस ले रहे हैं। से बहार आरेगी। तो आप बताओ, यह एक्शेसाइज करने से आपको कभी आकसेजन की कमी होगी। कभी भी नहीं होगी। अनुलोमविलोम पराना है। हमें कैसे करना है। आप उल्टा हाथ से सुरू करना है, सीधा हाथ लें इस परकार देखें, लेफ्ट हैंड में सास बरें, राइट में छोड़ दें, फिर राइट में बरें, लेफ्ट में छोड़ दें, जिसमें सास बरेंगे उसी में सास छोड़ेंगे, लेकिन सरू हम कहां से करेंगे, लेफ् आप को में आपको वही बात रही हुए। जतनी देर हमसास भन रहे हैं हम쪽에 ले और देर हमसास ओन फूडर ऐ हैं जहरीली गैस बोडी से भाहर आ जिएक़ने में निए कि एस्टरबल नहीं होगी, कभी अखसीजन की कमी नहीं होगी, कभी खासी जुखाम भुखार नहीं होगा, क्योंकि E and T को क्योर करता है हमारा अनुलोंग बिलोंग प्राइब मैं यह तो आपने बता दिया कि कैसे आप अनियों, बिलों, आप जैसे करते हो तो आपका उसीजन तो लेवल है, वो सही रहता है और आपका जो बोड़ी भी सही रहती है अब प्लीज हमारे वीवर्स को बताये कि क्या ऐसा कुछ योग का कुछ ऐसा प्रणायम है कि जिससे करने के बाद हमारी जो इम्मुनिटी है क्या आज का देखनों को जैसे की करोना चल रहा है, हर एक इंसान को, हर एक बंदे को यह है कि मेरा इम्मुनिटी सिस्टम कैसे सही हो इम्मुनिटी कहां से आती है, इम्मुनिटी है क्या, इम्मुनिटी ताकत है, इम्मुनिटी एक कॉन्फिडेंस है, इम्मुनिटी हमें, देखो कमजोर आदमी होता है तो उसे कितनी बीमारिया घेलेती है, लेकिन जो ताकतवर आदमी होता है, वो बीमारियों से लड़ने क करो योग बगाव रोग लेकिन वोने से ही बिलकुर सही तरीके से और बिलकुर सही देसे जो कि मैं मधुबाला जी काफी समय से लोग सिकारी है अब जो हमरे घर पे जो बैठी लेडी जो कि जाधर अपनी घर पे वुजी रहती हैं क्या उको मैसिज जेना चाहते हैं और कैसे वो योग करने के साथा अपनी लाइफ को बैकन कर सकती है मैं ओडशों को एक मैसिज देना चाहती हु जितनी भी माताइ życie है Bernay design वो जरूर योग करें, क्योंकि जो ओरत होती है, वो घर की नीम होती है, अगर नीम स्ट्रोंग है, तो उस पे आप कितनी भी दिवारें और छटे खड़ी कर सकते हैं, आप अगर फिट हैं, तो आप अपने पती को भी खुश रख सकती हैं, आप अपने बच्चों को भी कर देंगी, भारत एक कामयाम होगा, क्योंकि आप आदमियों से कंदे से कंदा मिला के काम कर रही हैं, और उन्हें निरोग रख रही हैं, अगर हम स्वस्थ हैं, तो हम चार की वजाए आठ घंटे भी काम कर सकते हैं, अगर हम बिमार हैं, तो हम एक घंटा भी नहीं कर सकते ह मेरी सबी पहनिवेटियों से कुछ अपील है कि सब अपने आपको निरोग रखे और मैं यह नहीं कहती है दो घंडे आप करें या एक गंडा योग करें आप आदा घंडा जरूर योग करें और अपने खाने पीने का धियान रखें अरी सब्जियां खाएं जाते हैं क्योंकि अपने आपको बचाना आसान होता है लेकिन रिफाइंड को बचाना भूद मुश्किल होता है और बदूबाला जी ने बहुत अश्या एक मैसेस दिया हमारी सब्स्री उन सारी लेडिस को और नोगर पे रहते सी काम के ऊपर ही काम करे जारी है लेकिन उनकी सेहर कहीं नहीं प्ती है उनसे यूवाल करिये जाए जांके हम दूशे सब्स्री दमना करें कि वह अपने सेहर के साध जारी कर सकती है, कर नहीं है। वह लेडीज भी मैम की तरह योगा कर सकती है और विवर्स अगर आपको किसी भी तरह की योगा से नेडिन कोई भी हम चलिये है अगर वे शार सब्सक्राइब पर सब्सक्राइब कि यह अगर मैम की चाहते हो जाहिए उनकी योगा प्लासी तो हम इनके नुगर नेचे कि लोग से ज्यादा से ज्यादा सीखे और अच्छी जिन्दीजी एक और अजर आपको यह क्या लगे तो आप को अपया हमें चानल को सब्सक्राइब कर सकते हो और लास्मीं में उन्मीर का पिर से और लाखा ऐब वहां होरे कि आप नंग जिस्तिं यह सकसर हो जाएगा तो एं अब बुलाने वाला कोन हे, आप ही तो हे, आपका बहुत बहुत दन्यवाद है। आपका बहुत बहुत दन्यवाद। तेंक इए पर बोट गोच, पर ने खोड़ें।